नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RP technical study YouTube channel में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में अपन बात करेंगे Rajasthan_Gk के 1000 multiple choice question online test series का ऑनलाइन टेस्ट नंबर तीन के बारे में। दो पहले अपलोड हो चुके हैं जिनका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो अगर अभी तक नहीं देखे हो तो उनको भी देख लेना, क्योंकि सभी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जिसमें अपन ने सौ तक के क्वेश्चन देख लिए थे। आज की इस वीडियो में आगे के क्वेश्चंस को देखेंगे। और दोस्तों अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो इसका पीडीएफ नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहां से इसका पीडीएफ भी ले सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर एक सौ एक है, तैंतीसवां जिला प्रतापगढ़ छब्बीस जनवरी दो हज़ार आठ को तीन जिलों से अलग होकर नया जिला बना। वे जिले कौन से हैं जिनसे प्रतापगढ़ जिला अलग हुआ है? वे जिले कौन से हैं? तीन जिलों में से अलग हुआ है, तो वे जिले कौन से हैं इनमें से बताना है। ऑप्शन इधर का चित्तौड़गढ़, उदयपुर, बांसवाड़ा, बी दे रखा डूंगरपुर, उदयपुर, बांसवाड़ा, सी दे रखा चित्तौड़गढ़, डूंगरपुर, उदयपुर, डी दे रखा बांसवाड़ा, चित्तौड़गढ़ व डूंगरपुर। तो इनमें से करेक्ट आंसर क्या होगा? जो कि तैंतीसवां जिला है प्रतापगढ़, वह छब्बीस जनवरी दो हज़ार आठ को तीन जिलों से अलग होकर नया जिला बना है, तो वे जिले कौन से हैं जिनसे यह अलग हुआ है? तो करेक्ट आंसर क्या होगा इसका? तो दोस्तों चित्तौड़गढ़, उदयपुर व बांसवाड़ा से अलग हुआ है। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ये। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है नौ सौ सड़सठ ईस्वी में किस वंश द्वारा आमेर राज्य की स्थापना की गई थी? परमार वंश, भाटी वंश, कछवाहा वंश या चौहान वंश? तो इनमें से करेक्ट आंसर कौन सा होगा? उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में किस वंश के द्वारा आमेर राज्य की स्थापना की गई थी? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा कछवाहा वंश। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है मिहिर भोज का राज्यारोहण कब हुआ था? तीन सौ पैंतालीस ईस्वी में, आठ सौ छत्तीस ईस्वी में, नौ सौ सात ईस्वी में या चार सौ तिरपन ईस्वी में? तो मिहिर भोज का राज्यारोहण कब हुआ था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा आठ सौ छत्तीस ईस्वी में। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन का आंसर फटाफट से बताइए क्या होगा। राजस्थान के एकीकरण के चतुर्थ चरण अर्थात वृहद राजस्थान का उद्घाटन सरदार वल्लभ भाई पटेल द्वारा कहां पर किया गया था? कोटा में, उदयपुर में, जयपुर में या झालावाड़ में? राइट आंसर कौन सा होगा इनमें से? तो दोस्तों राजस्थान के एकीकरण के चतुर्थ चरण का उद्घाटन सरदार वल्लभ भाई पटेल द्वारा जयपुर में किया गया था। इसका उद्घाटन कहाँ किया गया था? जयपुर में। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है नागरी प्रचारिणी सभा की स्थापना धौलपुर में जनता को जागृत करने के लिए किस वर्ष की गई थी? उन्नीस सौ चौंतीस में, उन्नीस सौ तीस में, उन्नीस सौ चालीस में, उन्नीस सौ बत्तीस में। तो कब की गई थी, किस वर्ष में की गई थी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ चौंतीस में। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये।
अगला क्वेश्चन दे रखा, अप्रैल 1923 में घटित डाबी कांड किस किसान आंदोलन से संबंधित था? बेंगू किसान आंदोलन, भरतपुर किसान आंदोलन, बरड़ किसान आंदोलन या बिजोलिया किसान आंदोलन? तो अप्रैल 2023 में घटित डाबी कांड किस आंदो किस किसान आंदोलन से संबंधित था? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा बरड़ किसान आंदोलन से संबंधित था डाबी कांड। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा, केसरी सिंह बारहठ ने मेवाड़ के महाराणा फतेह सिंह को दिल्ली दरबार में जाने से रोकने के लिए चेतावनी रा चूंगटिया लिखकर कब भेजा था? ऑप्शन ए दे रखा है उन्नीस सौ सत्तासी, बी दे रखा है उन्नीस सौ पिचानवे, सी दे रखा है उन्नीस सौ तीन, डी दे रखा है अठारह सौ छिहत्तर। तो राइट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा 1903 में। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन का आंसर बताइए क्या होगा? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के महान सेनानी तात्या टोपे ने राजस्थान में दूसरी बार कब प्रवेश किया था? नवंबर अठारह सौ अट्ठावन को, बी दे रखा जनवरी 1890 को, सी दे रखा जुलाई 1900 को, डी दे रखा दिसंबर अठारह सौ अट्ठावन को। तो अठारह सौ अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के महान सेनानी सेनानी तात्या टोपे ने राजस्थान में दूसरी बार कब प्रवेश किया था? इसका राइट आंसर हो जाएगा दिसंबर अठारह सौ अट्ठावन को। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, राजस्थान के नमक पर अंग्रेजी अधिकार स्थापित करने का सुझाव किसने दिया था? ऑप्शन ए दे रखा अंग्रेजी गवर्नर ने, बी दे रखा भरतपुर के रेजिडेंट वाल्टर ने, सी दे रखा जयपुर के महाराजा ने, डी दे रखा इनमें से कोई नहीं। तो राजस्थान के नमक पर अंग्रेजी अधिकार स्थापित करने का सुझाव इनमें से किसने दिया था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फटाफट से बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। तो दोस्तों नमक पर अंग्रेजी अधिकार स्थापित करने का सुझाव दिया था भरतपुर के रेजिडेंट वाल्टर ने। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, किस राजस्थानी रियासत में प्रधानमंत्री को मुसाइब कहा जाता था? कोटा रियासत, जयपुर रियासत, अलवर रियासत या जोधपुर रियासत? तो किस राजस्थानी रियासत में प्रधानमंत्री को मुहाइस मुसाइब कहा जाता था? इसका राइट आंसर हो जाएगा जयपुर रियासत में प्रधानमंत्री को मुसाइब कहा जाता था। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा, जिस जहांगीर महल के लेख से हमें जहांगीर की मेवाड़ विजय का उल्लेख मिलता है वह जहांगीरी महल कहाँ स्थित है? चित्तौड़गढ़ में, पुष्कर में, भीलवाड़ा में या उदयपुर में? तो कहाँ स्थित है जहांगीरी महल? करेक्ट आंसर क्या होगा इसका? जहांगीरी महल है वह कहाँ स्थित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा पुष्कर में। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, दोस्तों अगला क्वेश्चन दे रखा है, किस शैली पर मुगल प्रभाव अधिक पड़ा है? मेवाड़ शैली, किशनगढ़ शैली, बीकानेर शैली या आमेर शैली? तो इनमें से किस शैली पर मुगल प्रभाव सबसे अधिक पड़ा है? इसका राइट आंसर हो जाएगा आमेर शैली पर। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, ऊंट की खाल पर किया चित्रांकन किस शैली, किस चित्र शैली की विशेषता है? ऊंट की खाल पर जो चित्रांकन किया जाता है वह किस चित्र शैली की विशेषता है? मारवाड़ शैली, बूंदी शैली, बीकानेर शैली या मेवाड़ शैली? तो इनका राइट आंसर कौन सा होगा इस क्वेश्चन का? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा बीकानेर शैली। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, राजस्थान की कौन सी चित्रकला सबसे प्राचीन मानी जाती है? राजस्थान की कौन सी चित्रकला है जो सबसे प्राचीन मानी जाती है? जयपुर शैली, मारवाड़ शैली, ढूंढाड़ शैली या मेवाड़ शैली? तो इनमें से कौन सी शैली है जो की कौन सी चित्रकला है जो सबसे प्राचीन मानी जाती है? इसका राइट आंसर हो जाएगा मेवाड़ शैली। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। दोस्तों अगला क्वेश्चन दे रखा है, किस चित्र शैली में पीला रंग प्रधान रहा है? बूंदी शैली में, ढूंढाड़ शैली में, बीकानेर शैली में या कोटा शैली में? तो इनमें से किस चित्र शैली में पीला रंग प्रधान रहा है, अर्थात सबसे ऊपरी रहा है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बीकानेर शैली में। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा, नुकीली नाक, लंबा कद, खिंचा हुआ वक्षस्थल, पारदर्शी वस्त्रों का अंकन, ये किस चित्रशैली की विशेषता है? किशनगढ़ शैली की, कोटा शैली की, बीकानेर शैली की या बूंदी शैली की? तो नुकीली नाक, लंबा कद, खिंचा हुआ वक्ष स्थल या पारदर्शी वस्त्रों का अंकन, ये किस चित्रशैली की विशेषता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा किशनगढ़ शैली का। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन रखा, कौन सा चित्रकार भीलों के चित्तेरे के रूप में विख्यात है? ऑप्शन ए रखा श्री डी एन शर्मा, बी दे रखा गोवर्धन लाल बाबा, सी दे रखा कृपाल सिंह शेखावत, डी दे रखा ज्योति स्वरूप। तो इनमें से करेक्ट आंसर कौन सा होगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा गोवर्धन लाल बाबा। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, कौन सा चित्रकार भैंसों के चितेरे के रूप में विख्यात है? ऑप्शन ए दे रखा श्री डी एन शर्मा, बी दे रखा गोवर्धन बाबा, सी दे रखा ज्योति स्वरूप, डी दे रखा परमानंद। तो भैंसों के चितेरे के रूप में कौन विख्यात है? इनमें से कौन सा चित्रकार विख्यात है? इसका राइट आंसर हो जाएगा परमानंद। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा मोरध्वज व निहाल चंद किस चित्रकला शैली से संबंधित है? जयपुर शैली, किशनगढ़ शैली, चावंड शैली या जोधपुर शैली? तो मोरध्वज व निहाल चंद किस चित्रकला शैली से संबंधित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा किशनगढ़ शैली से। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी।
अगला क्वेश्चन दे रखा है, राजस्थानी चित्रकला की मूल शैली किस चित्र शैली को माना गया है? किशनगढ़ शैली, शेखावाटी शैली, मेवाड़ शैली या मारवाड़ शैली? तो राजस्थानी चित्रकला की मूल शैली किस चित्र शैली को माना जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा मेवाड़ शैली। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन रखा है, कावड़ किसे कहा जाता है? कावड़ होती है वह किसे कहते हैं? ऑप्शन ए दे रखा है इसमें कई द्वार बने होते हैं। बी दे रखा है यह एक मंदिर नुमा लकड़ी की आकृति है। सी दे रखा है यह लाल रंग से रंगी जाती है। डी दे रखा उपरोक्त सभी। तो कावड़ किसे कहा जाता है? तो दोस्तों इसमें कई द्वार होते हैं, द्वार बने होते हैं। यह एक मंदिर नुमा लकड़ी की आकृति होती है, यह लाल रंग से रंगी जाती है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। राइट आंसर क्या होगा? Option number D. अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है पट चित्रण को राजस्थानी में क्या कहा जाता है? कावड़, पाने, पथवरी या फड़? तो पट चित्रण को राजस्थानी में क्या कहा जाता है, राजस्थानी भाषा में क्या कहते हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उसे फड़ कहा जाता है। क्या कहा जाता है? फड़। तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। दोस्तों अगला क्वेश्चन दे रखा है पिछवाइयों के चित्रण का मुख्य विषय क्या है? प्रणय लीला, हाथियों की लड़ाई, श्री कृष्ण लीला या युद्ध प्रसंग। तो पिछवाइयों के चित्रण का मुख्य विषय क्या है? इसका राइट आंसर हो जाएगा श्री कृष्ण लीला। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है राजस्थानी लोक चित्रण शैली में पानी क्या है? पानी का अर्थ क्या है? कपड़े पर चित्रण, लकड़ी पर चित्रण, कागज पर चित्रण या हाथी दांत की प्लेटों पर चित्रण। तो पानी का अर्थ क्या है? इसका राइट आंसर हो जाएगा कागज पर चित्रण। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन दे रखा है राजस्थानी लोक कला में कपड़ों पर निर्मित चित्रों को क्या कहा जाता है? कावड़, मर्द पात्र, पटचित्र या पानी। तो राजस्थानी लोक कला पर कला में कपड़ों पर निर्मित चित्रों को क्या कहते हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा पटचित्र। क्या कहा जाता है उन्हें? पटचित्र। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन रखा भुजे हुए रंगों का अधिक प्रयोग किस शैली में हुआ है? आमेर शैली में, नागौर शैली में, अजमेर शैली में या अलवर शैली में? तो भुजे हुए रंगों का अधिक प्रयोग किस शैली में हुआ है? इसका राइट आंसर हो जाएगा नागौर शैली में। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन रखा मूमल किस शैली का प्रमुख चित्र है जो वहां के राज प्रसादों की प्रमुख शोभा है? ऑप्शन ए रखा झालावाड़ शैली, बी दे रखा बीकानेर शैली, सी दे रखा जैसलमेर शैली, डी दे रखा कोटा शैली। तो मूमल किस शैली का प्रमुख चित्र है? इसका राइट आंसर हो जाएगा जैसलमेर शैली का। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी।
अगला क्वेश्चन दे रखा है, रागमाला का चित्र किस चित्र शैली का है? कोटा शैली का, अलवर शैली का, मेवाड़ शैली का या बूंदी शैली का? तो रागमाला का चित्र किस शैली का है? इसका राइट आंसर हो जाएगा अलवर शैली का। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन दे रखा है, पोथी खाना चित्र चित्रकला संग्रहालय कहाँ स्थित है? कोटा में, जोधपुर में, जयपुर में या बीकानेर में? तो पोथी खाना चित्रकला संग्रहालय कहाँ स्थित है? इसका राइट आंसर हो जाएगा जयपुर में। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा, पशु पक्षी फल फूल वृक्ष आदि का चित्रण किस शैली में अधिक व विश्वसनीय हुआ है? आमेर शैली में, बूंदी शैली में, अलवर शैली में या कोटा शैली में? तो पशु पक्षी फल फूल वृक्ष आदि का चित्रण किस शैली में अधिक हुआ है? इसका राइट आंसर हो जाएगा बूंदी शैली में। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। जिस दोस्त ने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है वो सभी दोस्त एक बार चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, साथ में ऑल नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिए। और जिसको भी इसका पीडीएफ चाहिए वो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से इसका पीडीएफ भी ले सकते हैं। Thank you.